हे गाइस, आज हम बात करेंगे top five best phone under thirty to thirty five thousand. इस प्राइस पे जो भी बेस्ट फ़ोन है उन सभी को पिक करने की कोशिश की है हमने। तो शुरू करते हैं हमारे फिफ्थ नंबर के फ़ोन के साथ। इस फ़ोन का नाम है iQOO 9 SE और इसमें आपको एक Premium design देखने को मिलता है। इसके साथ इसमें आपको एक सुपर एमोलेड 120 हर्ट्ज़ की display मिलती है जो कि H D R ten plus को सपोर्ट करती है और इसकी पीक ब्राइटनेस 1200 निट्स तक है। कैमरे की बात करें तो इसमें आपको 48 मेगापिक्सल का और ये एक ओ I S camera है और इसके साथ आपको एक 30 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलता है। तो कैमरा भी आपको इस फ़ोन में अच्छा देखने को मिलता है। ये फ़ोन फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक वीडियो शूट कर सकता है। इसके साथ आपको इसमें 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है। Performance की बात करें तो ये फ़ोन Qualcomm Snapdragon triple eight processor के साथ आता है जो कि 5 नैनोमीटर पे बेस है। U F S three point one storage है और इसमें आपको एंड्रॉयड 12 मिलता है आउट ऑफ द बॉक्स और ये फन टच ओ एस 12 पे रन करता है। और ये फिफ्थ नंबर पे इसलिए है क्योंकि ये 22 में लॉन्च हुआ था, थोड़ा ओल्ड डिवाइस है। नेक्स्ट है iQOO Neo 7 Pro 5G। इस फ़ोन में आपको 6.7 इंचज़ की 120 हर्ट्ज़ की एमोलेड display मिलती है। ये भी एच डी आर टेन प्लस को सपोर्ट करती है। अगर इसके कैमरे सेटअप की बात करें तो इसमें आपको 50 मेगापिक्सल का ओ I S camera मिलता है। इसके साथ 8 megapixel ultra wide plus 2 megapixel macro और फ्रंट में 16 मेगापिक्सल कैमरा सेंसर है। Performance की बात करें तो Snapdragon 8 plus Gen 1 processor है जो कि 4 नैनोमीटर पे है। इसके साथ आपको इसमें L P D D R five RAM और U F S three point one storage मिलता है। और ये फ़ोन स्पेशली गेमिंग डिवाइस है क्योंकि इसमें एक एडिशनल हार्डवेयर है, इंडिपेंडेंट गेमिंग चिप, और इसके साथ ही इसमें आपको जायरो एंड मोशन सेंसर मिलता है जो गेमिंग के लिए ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। और performance सेंट्रिक और गेमिंग सेंट्रिक डिवाइस है ये। इसमें आपको फन टच ओ एस 13 मिलता है जो कि एंड्रॉयड 13 पे बेस है। अब हम बैटरी की बात करें तो performance अगर अच्छी है तो बैटरी भी अच्छी होनी चाहिए। तो इसके साथ इसमें आपको 5000 एम एच की बैटरी मिलती है with 120 watt fast charging के साथ और ये फ़ोन 30,000 के अराउंड में ही आता है। नेक्स्ट है Realme 12 Pro 5G। इसमें एक Luxury watch का एक लेदर design देखने को मिलता है। इस फ़ोन में 120 हर्ट्ज़ एक कर्व्ड एमोलेड display मिलती है। कैमरे की बात करें तो इस बजट पे इस फ़ोन का कैमरा सेटअप काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इस फ़ोन में आपको बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है। जो मेन कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल का है, उसके साथ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और उसके साथ 32 मेगापिक्सल का एक टेलीफोटो लेंस है, जिससे आप 2x optical zoom and 10x digital zoom कर सकते हैं। और ये चीज़ अच्छी है कि इस प्राइस पे एक टेलीफोटो लेंस दी है, बाकी कंपनीज़ इस प्राइस पे एक मैक्रो लेंस चिपका देती है टू मेगापिक्सल का वो भी। तो ये चीज़ अच्छी है कि इस प्राइस पे टेलीफोटो लेंस अभी स्मार्टफोन में इस बजट में आने लग गए हैं। इस फ़ोन में आपको फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है। performance की बात करें तो ये Snapdragon 6 Gen 1 processor है। ये एक मीडियम सा processor है, ज़्यादा हैवी गेमिंग के लिए ये processor नहीं है। ये performance, पावर और एफिशिएंसी को देखते हुए ये processor इसमें दिया गया है। इसके साथ आपको इसमें कूलिंग सिस्टम भी मिलता है, वेपर चैम्बर कूलिंग सिस्टम, ताकि फ़ोन की हीटिंग को मैनेज किया जा सके। इसके साथ ये फ़ोन Realme UI 5.0 पे आता है, जो कि एंड्रॉयड 14 पे बेस है, यानी कि फ्यूचर प्रूफ है। आगे दो तीन साल आपको इसमें अपडेट मिलेंगे। ये Realme का लेटेस्ट फ़ोन है और इसके साथ आपको इस फ़ोन में 5000 mAh की बैटरी मिलती है। इस फ़ोन की प्राइसिंग 27,000 है। ओके, सो फोर्थ नंबर पे जो फ़ोन है वो है Moto Edge 30 Fusion और ये फ़ोन एक लाइट वेट design के साथ आता है, मतलब काफ़ी एक स्लिम design के साथ आता है। इसमें आपको 144 हर्ट्ज़ की एक पी OLED display मिलती है। कैमरा की बात करें तो इसका कैमरा सेटअप भी काफ़ी अच्छा है। इसमें आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और इसका जो मेन कैमरा है वो बहुत पावरफुल है, यानी कि इससे आप 8K वीडियो शूट कर सकते हो और H D R ten plus video का भी सपोर्ट आपको इसमें मिल जाता है। इसके साथ आपको इसमें वीडियो में एक अच्छा फीचर मिलता है लॉक स्टेबलाइजेशन का। इसके साथ आपको इसमें एक 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस मिलता है और एक मैक्रो लेंस है। performance की बात करें तो इसमें Qualcomm Snapdragon triple eight processor है और फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। कुछ एडिशनल फीचर की बात करें तो इसमें आपको रेडी फॉर फीचर मिलता है। ये सिमिलर सैमसंग के डेस्क मोड जैसा ही वर्क करता है और इसके साथ आपको इस फ़ोन में डोल्बी साउंड का सपोर्ट मिल जाता है और ये 35,000 का ये फ़ोन है और इसमें आपको I P sixty eight rating भी मिलती है। अब बात करते हैं लिस्ट में जो फर्स्ट नंबर पे जो फ़ोन है उसकी, तो वो एक लेटेस्ट फ़ोन है जो अभी कुछ ही टाइम पहले लॉन्च हुआ है, वो है Redmi Note 13 Pro Plus 5G। इस फ़ोन में आपको 1.5 के कर्व्ड AMOLED display मिलती है और ये फ़ोन I P sixty eight rating के साथ आता है और इसका डिज़ाइन काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इसमें आपको vegan leather colour block design मिलता है। performance की बात करें तो इस फ़ोन में मीडियाटेक का एक लेटेस्ट processor यूज़ किया गया है, seven two hundred ultra five G processor.
और ये फ़ोन गोरिल्ला ग्लास विक्टस के साथ आता है। इसमें आपको 5000 mAh की बैटरी और 120 वोल्ट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। कैमरे की बात करें तो इसमें आपको 200 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर मिलता है, जिससे आप 4x तक जूम कर सकते हो। और इसमें आपको O I S plus E I S का दोनों का सपोर्ट मिल जाता है। ये फ़ोन फर्स्ट नंबर पे होने का मेन रीज़न ये है कि ये एक लेटेस्ट डिवाइस है और ये 32,000 के अराउंड में सभी मिड रेंज के फ़ोन्स जो है उन सभी के फीचर आपको इसमें मिल जाते हैं, जैसे I P sixty eight और वन पॉइंट फाइव के रेजोल्यूशन। ये एक Premium फीचर है, लाइक 200 मेगापिक्सल। तो ये सभी फीचर, इन सभी का कॉम्बो आपको इस फ़ोन में मिल रहा है। ओके, सो इस वाले वीडियो में इतना ही था। अगर आपने इस वाले चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।